हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने neet 2020 का एग्ज़ाम दिया है या फिर आप नीट की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या इन फ्यूचर आप तैयारी करने वाले हैं, तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैं इस वीडियो में बात करूँगी कि benefits क्या है government medical college में एडमिशन के, ठीक है। क्योंकि सबसे पहले जब हम तैयारी करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, तो हमारे दिमाग में एक गोल सेट होना चाहिए कि हमें किस टाइप के कॉलेज में एडमिशन चाहिए, हमें गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन चाहिए या फिर प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहिए। तो हमारा गोल सेट होना चाहिए कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज में ही एडमिशन चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही हमें तैयारी करनी चाहिए। क्योंकि आप सभी को पता है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के लिए जो कट ऑफ होगी वो बहुत हाई जाएगी, बहुत अच्छे मार्क्स आपको चाहिए और अच्छे मार्क्स चाहिए तो आपको तैयारी अच्छी चाहिए, ठीक है। तो हम गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो क्या-क्या benefits है, आज हम इस वीडियो में उस, उन benefits की बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करती हूँ फीस की। देखिए, अफोर्डेबल फीस स्ट्रक्चर, जैसे हमारी जो फैमिली होती है, अगर मिडिल क्लास फैमिली है या लोअर क्लास फैमिली है, तो हमारे लिए फ़ी बहुत मैटर करती है। फ़ी कैसे मैटर करेगी कि अगर आप प्राइवेट कॉलेज में आपका एडमिशन होता है तो वहाँ पर फ़ीस बहुत हाई रहेगी, बहुत ज़्यादा फ़ीस आपको देनी पड़ेगी। लेकिन यदि गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाता है तो आपका नॉर्मल फ़ीस में एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये फ़ीस जो होती है वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा मैटर करती है, क्योंकि कितने में twenty to fifty thousand per year अगर आपका गवर्नमेंट में सिलेक्शन हो जाता है तो इतने चार्जेज आपके लगेंगे। और वैसे जो आपकी फ़ीस होती है वो डिपेंड करती है कॉलेज वाइज, कॉलेज वाइज भी आपकी फ़ीस डिपेंड करती है। तो सबसे जो बड़ा फैक्टर है आपका वो है आपका अफोर्डेबल फीस स्ट्रक्चर। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ सेकंड बेनिफिट क्या है, बेटर एकेडमिक एक्सपोजर, ठीक है। द सेंट्रल और the state government aid seminars, symposium, workshops etcetera for MBBS students as well, ठीक है। नेक्स्ट मैं बेनिफिट की बात करती हूँ। नेक्स्ट है आपका स्कॉलरशिप। देखिए, गवर्नमेंट कॉलेज में यदि एडमिशन हो जाता है तो अगर आप मेरिट में हैं, आपके अच्छे मार्क्स हैं, आप सभी को पता है कि जो इसमें जो आपका एडमिशन चाहिए तो टू टाइप का कोटा होता है, एक ऑल इंडिया कोटा होता है, एक आपका स्टेट वाइज कोटा होता है। तो मोस्टली जो गवर्नमेंट कॉलेजेस अलॉट होते हैं वो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जो अच्छे कॉलेजेस होते हैं वो फिफ्टीन परसेंट होता है, ऑल इंडिया कोटा के थ्रू आपका हो जाता है, ठीक है। तो मेरिट में अगर आप आते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिलती है इन गवर्नमेंट कॉलेज। तो देखिए इसमें क्या दिया है, Meritorious students are awarded scholarships and this at time also cuts down their regular tuition fee. The government medical colleges also support students coming from economically weak backgrounds and the seat reservation for them is ten percent, ठीक है। तो स्कॉलरशिप का यहाँ आपको बेनिफिट मिल जाएगा और जो इकोनॉमिकली वीक बैकग्राउंड से है उनका रिजर्वेशन होता है कितना आपका टेन परसेंट होता है। नेक्स्ट बेनिफिट की मैं बात करूँ तो एज ओल्ड रेप्यूटेशन। देखिए, आप अगर किसी भी, जैसे मान लिया जाए आपने मेडिकल कॉलेज से mbbs किया या BDS किया, आपने कोई भी कोर्स किया, मेडिकल कोर्स, ठीक है। आप अगर गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं, कल के दिन आपकी जॉब लगती है तो आपका एक रेपुटेशन होगा कि आपने उस गवर्नमेंट कॉलेज से ये पर्टिकुलर कोर्स किया है, ठीक है। अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज में स्टूडेंट हैं तो वहाँ जो आपकी फैकल्टी होगी वो भी अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज से ही पढ़े लिखे होंगे। तो देखिए दिया है medical students require a good educational reputation at the very initiation of their career. History is proof of the fact that common people also have more faith in a doctor who has passed out from a government medical college than in the one from a private institute. ठीक है, अगर आप प्राइवेट इंस्टीट्यूट से है और दो लोग अगर खड़े हैं, एक प्राइवेट एक गवर्नमेंट, तो आपका जो नज़रिया होगा वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से जो डॉक्टर आया है उसी की तरफ आपका अच्छा नज़रिया होगा, ठीक है। और क्या benefits हैं, देखिए आपने देखा होगा कि मोस्टली जो आप कहीं भी जाते हैं, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से mbbs या आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो जो इंटर्नशिप टाइम होता है, इंटर्नशिप के टाइम पर आपको काफ़ी सारे पेशेंट मिलेंगे, आप वहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। देखिए दिया है most of the people goes to government hospitals for treatment. काफ़ी सारे लोग, मोस्टली जो लोग हैं वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं ट्रीटमेंट के लिए। So in your intern period you can see lot more cases and their treatment process. तो जो आपका इंटर्नशिप पीरियड होता है उसमें आपको काफ़ी सारे केसेस देखने को मिलेंगे और ट्रीटमेंट आपको करने को मिलेगा। Apart from studies you will able to be a ideal doctor if you handle complicated case. तो वहाँ पर आपको कॉम्प्लिकेट भी, क्या कॉम्प्लिकेटेड केस भी मिल सकते हैं। तो इससे आपको क्या हो जाएगा, आपको प्रैक्टिस होगी, आपको आइडिया होगा, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा। तो ये आपके benefits थे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए। तो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं नीट के एग्ज़ाम के लिए तो आपको अच्छे से प्रिपेयर होना है, आपको गवर्नमेंट कॉलेज के लिए ही प्रिपेयर होना है, प्राइवेट कॉलेज के लिए आपको प्रिपेयर नहीं होना, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा होती है, आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। हाँ, अगर आपको mbbs जैसे करना ही है, अगर मार्क्स थोड़े कम पड़ गए, गवर्नमेंट में एडमिशन नहीं हुआ, प्राइवेट में एडमिशन आपका होता है और आप मिडिल क्लास फैमिली या लोअर क्लास फैमिली से है तो आपको फ़ी की प्रॉब्लम होती है, तो मैं एक वीडियो लोन से रिलेटेड भी बनाऊंगी कि आपको कोर्स पर्टिकुलर कोई भी कोर्स करने के लिए आपको लोन किस तरीके से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Okay, thank you friends.